हलो फ्रेंड्स दिस इस जोर मैंटर नवीन वलकम बाक तो माई यूट्यूब चैनल जहां मैं करवाना हूँ आपके तयारी कॉमर्स के बिजनस टरी सब्जेक्ट की जी हां दोस्तों आप तक बहुत सी वीडियो में बहुत से टॉपिक को हम डिसकस कर चुके हैं आज मैं आया ह आज के टाइम में शायद बहुत ही ज़रत है हां जी हम बात करने वाले हैं उद्धमिता या इंटर्प्रेनियॉर्शिप की एक ऐसा स्किल एक ऐसा टालेंट जो आज की यूट्स में देखा जाता है बेसिकली कि वह अपना काम कितना चाहते हैं करना वह अपना सल्फ डिपे इंटर्प्रेनियॉर्शिप पे जिसे बोलते हैं हिंदी में उद्धमिता एक ऐसा व्यक्ति जो की उद्ध्यमिता का कारे करना चाहता हो वह उद्ध्यमी बन जाता है कि ऐसा व्यक्ति तो सालसी है वो काम करना चाहता है वो रिस्क बियर करना चाहता है वो नई क्रेटिवि किया है अगर आप कोई काम करने की जिम्मेदारी लेना चाहते हैं तो उस इंटर्प्रेंडे फ्रेंच वर्ड से वर्ड बन गया एंटर्प्रिन्योर्शिप या उद्धिमिता जी इस वर्ड का जन्म किया है फ्रांसेसी अर्थ शास्त्री, फ्रांसेसी एकनोमिसिस्ट है, कैंटीलोन ने, कैंटीलोन ने इस उद्ध्यमिता शब्द का प्रोडक्शन किया है, उसे बनाया है और इसे हमारे लिए यहां तैयार किया है, तो कैंटीलीन इसके जन्मद आता है, बात करते हैं, जो है वह इन्वेशन से रेलेटेड है, इन्नुवेटिव एक्तिव है, एक वلك टिसे टिव करता है जो परसण इंटर Heilainen है, वह अपनी इनवेटिव टेक्नीक सा इन्वेशन लगा करके, नए आइडिया, जहने टेक्नोलोजी लगा करके, काम को करना चाहेगा, चाहेगा, कि वो हर चीज़ को इतना creative work करें, हर चीज़ को इतना अच्छा बना कर चले, कि उसे benefit भी हो और वो काम को ने तरीक से करना भी चाहेगा. थर्ड हमारा है option risk bearing, जी मैंने पहले ही बताया कि एक entrepreneur एक उध्यमी वही वेक्ती है, जो सालसी है, जो leader है, जो risk लेना जानता है, जो risk उठा करके काम कर सकता है, और एक person, a person who take risk in his life is really free from danger, जितना ही आपका risk होगा और उतने ही आपके benefits प्री होगी. हमारा fourth feature होगा इध्यमिता का वो है professional activity, जी हाँ उध्यमिता एक पैशेवर किर्या है आज के time में, ऐसा नहीं है कि कोई भी व्यक्ति उध्यमी बनने के लिए और एक ऐसा entrepreneur बनने के लिए कार्य कर लेता है, ये भी पैशेवर किर्या है, इसके लिए अलग से courses है, इसके लिए इसके लिए डाली जाती है, उसे निखारा जाता है और उसे काम करने के लिए ready कर दिया जाता है, तो ये एक professional activity है, ऐसा हम कह सकते है, last but not least, यहाँ पर इसका उध्यमिता की feature का last point होगा, लेकिन उध्यमिता का concept अभी खतम नहीं होता, अगली वीडियो में हम फिर बात करेंग इसके बारे में, एक process of searching opportunity, जी हाँ, entrepreneurship एक ऐसी process है, जिससे आप नई opportunity को search करते हैं, नई opportunity को खोजते हैं, तो यह है overall entrepreneurship का program, एक concept जो मैंने आपके सामने रखा, इंटरप्रेटेंडे से यह आया हुआ, एक word, entrepreneurship, जो आपके अंदर एक ऐसी skill और एक ऐसी innovation technology का लाकता है, जिससे आप नए कारे को नए तरीके से अपने काम को करना पसंद करते हैं, अगली वीडियो पर बात करेंगे, इस EDP या entrepreneurship का क्या जादा महतव रहा है, उसके बारे में बात करेंगे, अगली वीडियो में मिलते हैं, नए topic के साथ, तब तक के लिए goodbye, take care.